All of my viewers, this is Junaid and you are watching my YouTube channel JKP Smart. तो फ्रेंड आज का जो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आप सब के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम ट्रिक सीखने वाले हैं कि कैसे हम याद रख सकते हैं साइंटिफिक नेम ऑल vitamins के, वो भी ट्रिक के साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, अब आपको रटना नहीं पड़ेगा, बस ट्रिक रट लेनी है और scientific name आपको याद रह जाएंगे। ये जो scientific name है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं खुद भी भूल जाता था, लेकिन मैंने किस ट्रिक की बदौलत ये याद रखें वो आज मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स हम जो है vitamins पे नजर डाल लेते हैं। Vitamins जो होते हैं दो टाइप्स के होते हैं, एक तो वाटर सोल्यूबल विटामिन और दूसरा फैट सोल्यूबल विटामिन, या आप नॉन वाटर सोल्यूबल विटामिन भी कह सकते हो। तो ये जो वाटर सोल्यूबल विटामिन है इसमें कौन कौन आता है, एक तो विटामिन बी आता है और विटामिन सी आता है, ठीक है। और ये जो विटामिन बी है इसको फर्दर क्लासिफाई किया गया है, यानी कि इसके और भी टाइप्स है वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल हम नजर डाल लेते हैं फैट सोल्यूबल विटामिन की तरफ। तो फैट सोल्यूबल विटामिन कौन कौन से, ये आप कैसे याद रखोगे, ठीक है, इसकी भी आपको ट्रिक बताऊंगा कि फैट सोल्यूबल विटामिन कौन कौन से ये आप कैसे रखोगे, याद रखोगे, क्योंकि कभी कभार एग्जाम में आ जाता है ये क्वेश्चन कि आपको कुछ vitamins दिए होते हैं, आपको बताना होता है कि इनमें से फैट सोल्यूबल या नॉन वाटर सोल्यूबल विटामिन कौन है। तो फ्रेंड आज ही याद रख लीजिए, एक ट्रिक है कीड़ा, ठीक है, कीड़ा आपको याद रखना है, कीड़ा के ई डी ए, कीड़ा आपको याद रख लेना है। तो ये जो है vitamins को कौन से vitamins है, फैट सोल्यूबल या नॉन वाटर सोल्यूबल, जैसे के ई डी ए यानी कि vitamin K, vitamin E, vitamin D and vitamin A. कीड़ा से आप याद रख सकते हो फैट सोल्यूबल विटामिन कौन कौन से हैं, ठीक है। तो इतना याद रखा। तो अब हम ट्रिक नंबर वन की तरफ बढ़ लेते हैं। ये जो ट्रिक है फैट सोल्यूबल विटामिन जो है, यानी कि कीड़ा, K E D A, vitamin K, vitamin E, vitamin D and vitamin A, इनके scientific name या केमिकल नेम हम कैसे याद रखें, ठीक है। तो आपको याद रखना ये जो ट्रिक है ना ये रिवर्स ऑर्डर में अप्लाई होगी। देखिए कैसे, ट्रिक क्या है, रेस टू फाइट, ठीक है, रेस टू फाइट आपको याद रख लेना है इसके लिए, फैट सोल्यूबल विटामिन के लिए या नॉन वाटर सोल्यूबल विटामिन के लिए। वीडियो को समझना, आपको जिंदगी भर हेल्प मिलेगी इस वीडियो से, अगर समझ पाए इस वीडियो को तो। देखिए फ्रेंड यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, ये जो रेस है ना, रेस, रेस टू फाइट, ये जो ट्रिक होगी रिवर्स ऑर्डर में अप्लाई होगी, यानी कि जो पहला केमिकल नेम होगा या scientific name होगा वो विटामिन के का नहीं विटामिन ए का होगा, समझ रहे हो आप, यानी कि वो जो होगा विटामिन ए का होगा। एक सेकंड यहाँ पे पेन में यूज कर लेता हूं। तो ये जो ट्रिक होगी रिवर्स ऑर्डर में अप्लाई होगी, यानी कि ए से लेकर पहले ए, फिर डी, फिर ई, फिर के, ठीक है। देखिए समझ लेते हैं। यहाँ पे रेस, रेस से जो है दो नेम निकलेंगे, एक तो आर ए और सी ई, ठीक है, रे सी, रे और सी, आपको साउंड याद रख लेना है। रे से आपको याद रख लेना है, ये जो रे है इससे आपको क्या याद रख लेना है, रे से आपको याद रख लेना है रेटिनॉल, रे रेटिनॉल, ठीक है, रेस टू फाइट। जब आप ये जहन में बार बार लाओगे ना तो खुद ब खुद बैठ जाएंगे। रे यानी कि रेटिनॉल, रेटिनॉल किसका होगा, विटामिन ए का होगा। मैंने कहा ना कि रिवर्स ऑर्डर में ही अप्लाई होंगे, इसलिए आपको याद रखना ये होंगे रिवर्स ऑर्डर में अप्लाई, यानी कि ए का क्या होगा, रेटिनॉल, ठीक है। उसके बाद क्या है, सी, रे रेटिनॉल, सी से क्या आएगा, सी से आएगा कैल्सीफेरॉल, ठीक है, सी से आएगा कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल किसका होगा, विटामिन डी का होगा, क्योंकि ट्रिक रिवर्स में अप्लाई होगी। उसके बाद क्या है, टू, ठीक है, टू से आप क्या याद रखोगे, जिन जिसको पता होगा केमिकल नेम, जिसको थोड़ा बहुत याद होंगे तो उसके जहन में आ, आता होगा इस वक्त। टी से आप टोकोफेरॉल याद रख सकते हो, ठीक है, टी से टोकोफेरॉल यानी कि टू से टोकोफेरॉल आप याद रख सकते हो। तो टोकोफेरॉल किसका होगा, विटामिन ई का, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद है फाइट, फाइट, तो फाइट की साउंड की तरफ अगर नजर डालें हम, इसमें क्या आता है, फा, फा आता है, ठीक है, फा यानी कि फाइलोक्विनोन, ठीक है, फाइलोक्विनोन जो होगा ये किसका होगा, विटामिन के का होगा। तो विटामिन के का एक और भी scientific name है, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। तो अब आपने याद रखा कीड़ा, ठीक है, कीड़ा, इसके लिए ट्रिक क्या है, रेस टू फाइट। लेकिन ये जो ट्रिक अप्लाई होगी रिवर्स ऑर्डर में अप्लाई होगी, यानी कि पहले ए फिर डी फिर ई फिर के, ठीक है, अच्छे से याद रखा। Race to fight, रे retinol, C calciferol, to tocopherol, fight phylloquinone, ठीक है। तो इसके बाद जो है दूसरी ट्रिक हमारी है, ठीक है, वाटर सोल्यूबल विटामिन पढ़ने की अब हमारी बारी है। तो वाटर सोल्यूबल विटामिन कौन कौन से है ये आपको यहाँ पे अच्छे से जहन में रख लेना है। तो इसमें आता है विटामिन बी और विटामिन सी। मैंने आपको पहले भी बताया विटामिन बी और विटामिन सी किस में आते हैं, वाटर सोल्यूबल विटामिन में। तो ये जो विटामिन बी और विटामिन सी आते हैं, मैंने आपको बताया विटामिन बी को फर्दर क्लासिफाई किया गया है कितने टाइप्स में, देखिए कितने टाइप्स में, विटामिन बी वन या बी आप कह सकते हो, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve, ये जो टाइप्स है विटामिन बी के टाइप्स है। याद रखा आपने, वाटर सोल्यूबल की कैटेगरी में कौन कौन सा आता है, vitamin B and vitamin C. Vitamin B को फर्दर क्लासिफाई किया गया है B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine and B twelve में। ये आपको अच्छे से ध्यान में रख लेना है। और इनके जो scientific name है वो आपको कैसे याद रखना है, इसके लिए आप, आपको एक ट्रिक याद रखनी है, try revising notes, perfect practice, build your future career, ठीक है, try revising notes, perfect practice, build your future career. पहली ट्रिक क्या थी, रेस टू फाइट। दूसरी ट्रिक क्या है? Try revising notes, perfect practice, build your future career. देखिए आप ये कैसे याद रख सकते हो, अगर आप ट्राई करोगे नोट्स को रिवाइज करने की, ठीक है, ट्राई करोगे नोट्स को रिवाइज करने की, उससे क्या होगा, आप में परफेक्शन आएगी, ठीक है। यानी कि अगर आप नोट्स को रिवाइज करोगे, आप जहन में कैसे रखोगे, अगर आप नोट्स को रिवाइज करोगे तो आप में परफेक्शन आएगी। परफेक्शन से क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस में जो है इजाफा होगा, आप इजीली प्रैक्टिस अच्छी तरह से कर पाओगे। जब आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर पाओगे उससे क्या होगा, आपका जो फ्यूचर है बिल्ड हो जाएगा, यानी कि बन जाएगा आपका फ्यूचर, ठीक है। जब आपका फ्यूचर बन जाएगा तो सीधी सी बात है आपका करियर बन गया। तो इस तरह से आप ये याद रख सकते हो। तो अब इस ट्रिक की बदौलत से हम scientific name कैसे निकालेंगे, देखिए समझते हैं, अच्छे से समझते हैं। कौन कौन से विटामिन है, ये विटामिन, इनके नेम क्या है, देखिए जो विटामिन बी या बी वन है उसका जो scientific name है थायमीन, ठीक है, B two riboflavin, B three niacin, B four pantothenic acid, B five pyridoxine, B seven biotin, B nine folic acid and B twelve cobalamin. अब इनको याद कैसे रखें, मैंने क्या कहा, ट्राई, ठीक है, मैंने कहा ट्राई, ट्राई से आप थायमीन याद रख सकते हो, try thiamine, revising riboflavin, notes niacin, perfect pantothenic acid, practice pyridoxine, build biotin, future folic acid, career cobalamin. इस वक्त आपको ये हार्ड लगेगा, लेकिन जब आप इस पर प्रैक्टिस करोगे ना, अपने माइंड में बिठाओगे, जैसे ही आपने माइंड में आपने बिठाया, आप मुझ पर बिलीव करो, आप खुद ब खुद जो है आंसर दे पाओगे। क्योंकि मैंने खुद भी बहुत ट्राई की थी ये याद रखने की, लेकिन मैं याद नहीं रख पाया। फिर इस ट्रिक की बदौलत से मैंने ये सारे scientific name याद रखे हैं। बस आपको रिवीजन करते रहना है, रेस टू फाइट और जहन में लाना है, रे रेटिनॉल, सी कैल्सीफेरॉल। और जब आप जहन में एक दो बार लाओगे ना ये, तो आपके जहन में अच्छी तरह से बैठ जाएंगे और फिर आप अच्छी तरह से इनको रिवाइज कर पाओगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये ट्रिक आपको अच्छे से पसंद आई होगी। फ्रेंड्स अगर ट्रिक पसंद आए तो वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, अपने दोस्तों तक पहुंचाना, ताकि वो भी इससे फायदा उठा सके। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना। और इस, ये ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना।